नाजरीन, आज हम आपकी मुलाकात करवाएंगे सियासी शख्सियत से जिनका ताल्लुक पाकिस्तान की बड़ी जमात से। जी, हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के MNA Syed Tariq Shah Jamoat की। नाजरीन, dhoom news 24/7 की टीम पहुंची उनकी लतीफ़ाबाद की ऑफिस में, जहां सैयद तारिक शाह जामोट अपनी टीम के हमरा ऑफिस में आने वाले लोगों के मसाइल सुन रहे थे और उनके मसाइल का हल भी उन्हें बखूबी बता रहे थे, जबकि वहीं पर ही फ़ोन करके उनके मसाइल हल भी कर रहे थे। शाह साहब ने अपने कीमती वक्त में से वक्त निकाला और धूम टीम के पास आए और धूम न्यूज़ की टीम को सराहा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान इमरान शाह। नाज़रीन, हम अपने प्रोग्राम में आपको मुख्तलिफ़ शख्सियात के हवाले से उनके इंटरव्यूज़, उनकी बातचीत सुनवाते हैं। आज हम हैदराबाद की हैदराबाद में मौजूद हैं लतीफ़ात के इलाके में। जिस शख्सियत से हम आपकी बातचीत करवाने जा रहे हैं उनका ताल्लुक़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है। आपने बहुत खिदमत की है अपनी पार्टी के हवाले से, ना ही आप बल्कि आपके जो वालिद गिरामी हैं उनका भी बहुत पुराना ताल्लुक़ रह चुका है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। जी, मैं बात कर रहा हूँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के MNA Syed Tariq Shah Jamoat से। अस्सलाम वालेकुम सर।
अस्सलाम वालेकुम साईं, कैसे हैं आप? ठीक हैं
तारिक साहब, सबसे पहली बात तो आपका बड़ा एहसान कि आपने टाइम निकाला, वक्त निकाला हमारे लिए, उसके लिए शुक्रिया। सबसे पहले जो हम सवाल करते हैं अपने प्रोग्राम में अपने जो मेज़बान होते हैं उनसे कि लाजमी तारिक शाह जामोट ने कहाँ से जो है इब्तदाई तालीम हासिल की और कैसे उनका ये सियासी सफ़र शुरू हुआ?
सर, इब्तदाई तालीम इधर से ही हैदराबाद से शुरू की है। सेंट बोनावेंचर्स हमारा बहुत ही पुराना और मशहूर स्कूल है। आ, मैं फॉर्चुनेट था कि वहाँ से पढ़ के फिर पब्लिक स्कूल में दो साल पढ़े, फिर मैं बाहर चला गया था और बाकी एजुकेशन मेरी सारी अमेरिका से है जी।
क्या समझते हैं कि अगर तारिक शाह जामोट आज MNA नहीं होते तो क्या आपकी विलिंग थी, किस चला किस तरफ आपका शौक़ था कि अगर मैं MNA नहीं होता तो आज मैं डॉक्टर, इंजीनियर या टीचर, क्या आपके थॉट्स थे?
बाय क्वालिफिकेशन मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ, तो चार्टर्ड अकाउंटेंट के तौर पे मैं अमेरिका में काम भी किया है। तो अगर MNA नहीं होता तो शायद चार्टर्ड अकाउंटेंट होता।
अच्छा तारिक साहब, लाज़मी सियासत से आपका बहुत पुराना ताल्लुक़ है, आपके वालिद गिरामी भी जो है ना वो रह चुके हैं इसी सीट पे और अपने हल्के से भी जो है वो इलेक्शन बार बार जीत चुके हैं। आप भी ट्वेंटी टू फाइव से जो है ना अपने आबाई हल्के से आप इलेक्शन जीते हैं। क्या देखते हैं हालिया जो दौर चल रहा है पीटीआई का, मुख्तलिफ़ बहरान जो है वो सर उठा रहे हैं, कभी आटे का बहरान है, कभी पेट्रोल का बहरान है और कभी गैस का बहरान है, तो क्यों ऐसे मसाइल पैदा हो रहे हैं जबकि इससे पहले जब ये गवर्नमेंट में नहीं आए थे इनके दावे अलग थे और अब दावे अलग हैं?
तब्दीली आ गई है जी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो तब्दीली जो है ना इस मुल्क की वर्स्ट हालात उस तब्दीली की वजह से आ गए हैं। ठीक है, पहले भी हमारा एक गरीब मुल्क है और हमारे पास बिल्कुल इकोनॉमिकली हम लोग एक फाइनेंशियली स्ट्रेस्ड इकॉनमी है हमारी, तो उसकी वजह से हमेशा हमारे पास इश्यूज़ रहे हैं इस मुल्क को। देयर इज़ नो डाउट, उसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन बात ये हुई है कि जब इन लोगों ने ये तब्दीली सरकार ने आके 2018 से अपनी चार्ज ली है, तो इनको बड़े में बड़ा जो प्रॉब्लम ये हुआ है कि इनके पास कहीं पे भी कोई ऐसी आ, मुझे तजुर्बा नज़र नहीं आ रहा, सिवाय एक दो ऐसे हैं उनके पास लोग जो कि पीपल्स पार्टी से या इधर उधर से लिए जो कि तजुर्बेकार थे, लेकिन एक दो से मुल्क नहीं सक नहीं चल सकता। तो जो असल मसला है वो ये है कि लैक ऑफ एक्सपीरियंस है, इनके पास कोई तजुर्बा नहीं है कि इस मईशत को कैसे संभाला जाए। और मेरे ख़्याल से हुकूमत का सबसे बड़ा काम जो होता है वो इस तरह हुकूमत को मैनेज करना होता है, इस तरह से हमारी इकॉनमी को मैनेज करना होता है कि अवाम को रिलीफ़ दिया जाए। यहाँ पे मैं तो क्या आप पूरे पाकिस्तान में देख रहे हैं, आप लोगों के चैनल्स हैं माशाल्लाह, आप कैमरा के आए से हर चीज़ को रिकॉर्ड कर रहे हैं। आपने अभी कल भी परसों भी देखा होगा कि मेरे ख़्याल से हज़ारों और सैकड़ों की तादाद में लोग पेट्रोल पंप्स के बाहर दो दो घंटे तीन तीन घंटे तक बैठे रहे हैं। तो ये अवाम को रिलीफ नहीं दिया जा रहा है, ये अवाम के साथ ज़्यादती की जा रही है। और इन, इसने जो मेरे ख़्याल से एक वादा ऐसा किया था जो उसने पूरा कर दिया, जिसमें इसने कहा था कि मैं उनको रुलाऊंगा, तो उसने पूरी आवाम का शायद नाम सोचा था दिल में और वो वादा उन्होंने पूरा किया है।
शाह साहब, लेकिन वफाकी हुकूमत का ये कहना है कि जो महंगाई है वो सूबाई हुकूमत के हवाले से है, हम इस पर कुछ सरोकार नहीं कर रहे हैं, ये सूबाई हुकूमत जो है ना वो करवा रही है।
मोहतरम, पता नहीं कौन ये कह रहा है कि सूबाई हुकूमत करवाती है। मैं चैलेंज करता हूँ, मेरे साथ बैठ जाएँ, मैं उनसे बैठ के डिस्कस कर सकता हूँ। बात यह है कि सर ओवरऑल जो भी पॉलिसीज़ वफाक की होती हैं उसी से, जैसे स्टेट बैंक है, अब वो सूबे के तो मातहत नहीं है। और इस तरह की और बहुत सारी चीज़ें हैं। अब जिस तरह जो आपका मार्कअप रेट है, अब वो मार्कअप रेट सूबा तो तय नहीं करता। इसी तरह और बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिसमें आपकी रेवेन्यू जनरेशन है, रेवेन्यू कलेक्शन है, आप किस तरह रेवेन्यू जनरेट कर रहे हैं, आप किस तरह रेवेन्यू कलेक्ट कर रहे हैं, आप अपने डॉलर को किस तरह से अपने रुपी को स्ट्रेंथन करते हैं ताकि वो स्टेबल रहे। ये सारी चीज़ें जो होती हैं ये वफाक का काम होता है। और उसके अलावा जो कुछ एक चीज़ और भी है कि आप अपनी इम्पोर्ट एक्सपोर्ट पॉलिसीज़ हैं, ये भी सूबे का काम नहीं है, वफाक का काम है। तो अब फॉर एग्ज़ाम्पल आपकी इम्पोर्ट्स और एक्सपोर्ट्स का जो एक पैरिटी है वो कम्प्लीटली आउट ऑफ प्रोपोर्शन है। आपकी ट्रेड डेफिसिट जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है, उसको ये लोग मैनेज नहीं कर सक रहे हैं। तो अब ये चीज़ें, ये सूबे का काम नहीं होता, ये फेडरेशन में हमारे वफाक का काम होता है कि इन चीज़ों को लुक आफ्टर करे। अब फॉर एग्ज़ाम्पल आपको मैं एक छोटा सा एग्ज़ाम्पल दे देता हूँ कि अगर आटा कम था और आटे की प्राइसेस बढ़ने वाली थी तो इनको चाहिए था कि ये अब ये कहते हैं कि ये एक सूबा पूरा करके दे दें। भाई एक सूबे का तो काम नहीं है ना, एक सूबा अपने लिए रखेगा जो उन्होंने रखा हुआ है साल का पूरा कोटा, और उसके अलावा जो उसके पास एक्सेस है वो दे भी देगा, लेकिन ओवरऑल मैनेज करना तो वफाक का काम है ना। तो अगर बाहर से मंगवाना पड़ता है तो टाइमली मंगवाया जाए, या उसको दूसरा मैनेज करने का जिस तरह पीपल्स पार्टी ने मैनेज किया था। अब 2007 में जब पीपल्स पार्टी हुकूमत में आई थी तो उस वक्त हम गंदम इंपोर्ट करते थे दुनिया से, तो उसको 2008 में आके पीपल्स पार्टी के पहले ही साल में हम गंदम के इम्पोर्टर होने से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिर्फ थोड़ी उसमें फाइन ट्यूनिंग की, मैनेज किया, और उसकी वजह से एक ही साल में हम गंदम के एक्सपोर्टर हो गए। एक ही साल में एक मुल्क जो गंदम मंगवा के अपनी ज़रूरत पूरी करता था, वही मुल्क एक ही साल में ना सिर्फ अपनी गंदम की उसने रिक्वायरमेंट पूरी कर ली, लेकिन इवन एक्सपोर्ट भी करने लग गया। इतना सरप्लस आ गया कि उसने अगले साल एक्सपोर्ट किया और उसमें डॉलर कमाया। अब ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की पॉलिसी थी। हम उनको कहते हैं कि हमारे साथ बैठे हैं, अगर आपके पास इतना तजुर्बा नहीं है तो इस मुल्क की खातिर ठीक है आप लोग केसेस भी करें, आप लोग हमारे ख़िलाफ़, हमारी क़यादत के ख़िलाफ़ आप जो इंतकामी कार्रवाई है, जो ये सियासी कार्रवाइयाँ हमारे ख़िलाफ़ कर रहे हैं वो करते रहें, लेकिन इस मुल्क के खातिर हमारे चेयरमैन साहब ने बार बार और उनके पीछे हमारी टीम ने भी बार बार नेशनल असम्बली में उनको यही कहा है कि आप हमारे ख़िलाफ़ करें जो आप कर रहे हैं, हम उसके लिए हम आपको नहीं कहते, लेकिन कम अज़ कम इस मुल्क के खातिर, इस मुल्क के गरीब आदमी के खातिर आप हमारे साथ बैठे हैं, आप नाअहल हैं, आपसे ये मुल्क नहीं चल रहा, ये तो वाज़ेह है, कम अज़ कम हमसे एडवाइस लें कि इकॉनमी को किस तरह, मईशत को किस तरह हम संभाल सकते हैं।
अच्छा, मुख्तलिफ वादे की कि गवर्नमेंट में आने से पहले कि करोड़ों नौकरियां दी जाएंगी, घर दिए जाएंगे और राशन वगैरह मुख्तलिफ, हुकूमत में आने के बाद ये दावे धरे के धरे रह गए, सिर्फ सुनने में नहीं आ रहा। क्या मुस्तकबिल देखते हैं पीटीआई का आप?
सर अल्लाह करे ये लोग जल्दी चले जाएं, क्योंकि असल बात यह है कि पहले हम लोग ये बातें हमेशा से होती हैं कि बहुत महंगाई है, लेकिन कभी बातें वो बिल्कुल महंगाई थी भी नहीं भी थी, लेकिन इतनी नहीं थी जो आज है। और खुदा न खास्ता मैं देख रहा हूँ कि अगर ये दो साल और रहता है तो ये तो शायद महंगाई को उस लेवल तक ले जाएंगे कि मुझे तो इस चीज़ से डर लगता है कि कल को खुदा न खास्ता सारी आवाम रोडों पे निकल आएगी और ये बहुत सीरियस मैटर है। लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशंस हो जाएंगी। अभी भी आप देख लें कि लोग क्राइम बढ़ता जा रहा है, क्योंकि जिसके घर में खाने को नहीं होगा, जिसके बच्चे दो दिन से भूखे बैठे होंगे और उसको आगे ये करोड़ों नौकरियां नहीं मिली होंगी, तो ज़ाहिर बात है उसने कहीं ना कहीं से तो अपने बच्चों का पेट भरना है। और ये एक बहुत ही ख़तरनाक सिचुएशन आगे जाके बन सकती है जिसको फिर कोई भी टैकल नहीं कर सकेगा।
तारिक साहब, क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पीडीएम का हिस्सा बनने जा रही है?
सर मेरे हिसाब से तो पीडीएम था ही पीपल्स पार्टी, तो जब पीपल्स पार्टी वहाँ से निकल गई तो फिर पीडीएम में भी पीछे कुछ बचा नहीं है। आ, हम साथ मिल के काम करना चाहेंगे। हम बिल्कुल चाहते हैं कि आवाम को इस मुसीबत से, इस अजाब से निजात दिलाने के लिए हम अपोजिशन मुत्तहिद होकर काम करें। फिर उसका नाम आप पीडीएम रखें या कुछ भी रख लें, लेकिन एक बात तो कंफर्म हो गई कि जो जिस बात पे आ, हमारे चेयरमैन बिलावल साहब ने स्टैंड लिया था वो बात end end of the day सही निकली कि असल में पीडीएम में जो इख्तलाफ हुआ ही इस बात पे था कि आप नेशनल असेंबली से रेजिग्नेशंस दे दें या हम अब सारी असेंबली से हम रिज़ाइन कर जाएं। तो चेयरमैन साहब ने उस पर यह स्टांस लिया था कि वो हमारा एक बहुत बड़ा फोरम है जिसमें हम असेंबली के बाहर भी एहतजाज करें और असेंबली के अंदर भी एहतजाज करें और अपने राइट्स के लिए हम असेंबली में बात करें। तो वो एंड ऑफ द डे बात सही निकली, क्योंकि फिर पीडीएम के मैं मैं तो नहीं देखता कि किसी ने भी रिज़ाइन किया हो, ना नून लीग वालों ने रिज़ाइन किया, ना मौलवी बरादरान ने रिज़ाइन किया, मौलवी साहिबान ने भी रिज़ाइन नहीं किया। तो मेरे ख्याल से पीपल्स पार्टी का और हमारे चेयरमैन साहब का जो स्टांस था वो सही था, और बाकी जो पार्टीज़ थी वो बग़ैर सोचे समझे एक ऐसा काम करने जा रहे थे जिससे और ज़्यादा इस मुल्क को या मईशत को नुकसान हो जाता। तो उस हिसाब से हम आज भी जमहूरी तरीके से अपना एहतजाज करें और मेरे ख़्याल से पीडीएम नाम रखें या कोई भी नाम रखें। अभी भी आप देखें कि हमने जो ये जॉइंट सेशन था इसमें हमने कलेक्टिवली, जिसमें शहबाज शरीफ साहब लीडर ऑफ the opposition है, उनके साथ मिलके कलेक्टिवली हमने काम किया और हुकूमत के ये जो इतने सारे बिल आए, जिसमें बाय the way कोई भी ऐसा बिल नहीं था जिससे हम रोटी सस्ती कर सकते या हम और कोई अशिया सस्ती कर सकते या हम बिजली सस्ती कर सकते या हम कोई रिलीफ दे सकते। बिल उनके सिर्फ इस बात पे थे कि हम अगली बार इलेक्शन किस तरह करें, वोटिंग मशीन्स में किस तरह घपला करें, और सब वो अपने बिल पास कराएगा। बट नेवरदलेस वो उनके नंबर थे और उन्होंने अपने नंबर पूरे किए नेशनल असेंबली में, तो ठीक है वो अपनी जगह पे, लेकिन कम अज़ कम हमारे पास उस दिन सिवाय दो तीन मेंबर्स के जो जेन्युइनली बीमार थे और हॉस्पिटलों में थे, तीन या चार मेंबर्स ऐसे थे जो कि बीमार थे और हॉस्पिटलों में थे, उनके अलावा पूरी की पूरी अपोजिशन इकट्ठी थी और पूरी की पूरी अपोजिशन एक ही स्टैंड पे खड़ी हुई थी। कोई वहाँ पे पीडीएम का नाम नहीं था, लेकिन अपोजिशन इस अजाब के ख़िलाफ़ एक जगह पे यूनिफाइड थी। तो हम आगे भी काम करेंगे इस इस इसको हमारे इस जो हमारी हुकूमत जो अभी गरीब के लिए एक मुसीबत बन गई है, उसको हम उसको इस मुसीबत से जान छुड़ाने के लिए हम लोग ये ज़रूर अपना मिल के काम करेंगे और यही तरीका है उसको निकालने का।